वहीं रिम्स के डॉक्टरों द्वारा प्राइवेट क्लिनिकों में अपनी सेवा देने का मामला देरे देरे तूल पकड़ता जा रहा है चार डॉक्टरों ने इस मामली में वियारस दे दिया है और कई अन्य देने की सोच रहे हैं पेशेक रिपोर्ट जारखन के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में कुछ दिन पहले कई ऐसे डॉक्टर जो रिम्स में सेवा देने की साथ साथ कई सारे प्राइवेट क्लिनिकों में भी अपना योगदान दे रहे हैं इस खबर को कई अख़बारों ने चापा था अब उस पर एसोसियेट प्रोफेशर डॉक्टर प्रभात कुमार ने प्रतक्रिया देते हुए कहा कि डॉक्टर की डूटी नौ से पांच तक की होती है अब अगर कोई मरीज उसके बाद दिखाने आएगा तो डॉक्टर क्या कर सकते हैं उन्हें सेवा देनी ही पड़ेगी सकते हैं इसके लिए हमको किसी तरह का हमारे उपर ये नहीं होना चाहिए मतलब बंदिस नहीं होना चाहिए एक चीज यह है दूसरा है कि पिछले साल जब बात चली थी तो उस समय ततकालिक मानने मुख मंते द्वारा हम लोग के साथ बारता हुई थी उसमें वहाँ था कि आप नौ से पांच अपना पूरा समय अच्छे से रिम्स को दे और आप जहां रहते हैं वहाँ किसी को जरुत होती है तो आप किसी सला दे सकते हैं यह हम लोग के लिए एक बहुत बरी बात थी कि उन्होंने हमारे बात को समझा कि हम डॉक्टर हैं हमको डॉक्टरी करना है तो हम जब मेरा यह कारवदी है और डॉक्टर 24 गंटे डूटी पर रहता है उनका कोई कारवदी नहीं होता है यह भी गरत फ़र्मी फैलाया जा रह हर समय हम हर जगा इवन आप भी देखें होंगे कहीं सफर में जाते हैं वहाँ कोई डॉक्टर रहता है उसको जरूद परती तो आप इमरेंजिम सेवा देता है तो हमारा यह कहना है कि हमको इस तरह के बंदन से मुक्त किया जाए हमको आप जो इन पी देते हैं उसको ऑफिस हैं तो उनको कार्ज अवधिक के बाकी समय में सेवा देने का मौकम लें जो एन पी नहीं लेते हैं उन लोग और जो एन पी लेते हैं तो उनके लिए तो बस वही रहेगा कि अगर किसी को इमरेंजिम में जरूद रही तो आप मदद कीजिए वहीं रिम्स के निदेशक डॉक्टर डीके सिंग ने कहा कि हाई कूट मौनिटर है यह मामला कोट में है और इस पर कुछ भी बोलना ठीक नहीं अगर कहीं भी यह खबर छापी गई है तो इसकी जनकारी सरकार को होगी इसके लिए एक कमेटी भी बनाई गई है अब यह मामला इतना तूल पकड़ रहा है कि चार डॉक्टरों ने वियारस भी दे दिया है और कई और डॉक्टर वियारस देने की सोच रहे हैं डॉक्टर को भगवान के द्वारा पैच डॉक्टर को भगवान के बाद दूसरा अस्थान दिया गया है एक डॉक्टर के लिए मरीज की सेवा और जान से बढ़ कर कुछ नहीं लेकिन अगर डॉक्टर अपने फाइदे के लिए कोई गलत निर्ने ले तो वह निर्ने अमान है उंकार अवामी के लिए कोशल कुमार की रिपोर्ट